रहा सवाल Khan Sir के यहाँ रेड नहीं पड़ी। खा, Khan Sir फरार नहीं है।
कोई रेड नहीं पड़ी। कोई फरार नहीं।
Khan Sir के यहाँ ताला नहीं लगा है।
नहीं लगा, ताला नहीं लगा।
Khan Sir को घमंडी तक लोगों ने बता दिया कि अहंकार से लबालब Khan Sir जो है वो अहंकार से भरपूर मात्रा में प्रचुर मात्रा में जो है पूरा भरपूर है। Khan Sir घमंडी है क्या?
हमारा स्वभाव डिपेंड करता है कि मेरे सामने कौन है।
Khan Sir अहंकारी है क्या?
सामने वाला अगर मतलब थोड़ा ही मानवता दिखाएगा तो हम उससे दस गुना मानवता से बात करेंगे। अगर थोड़ा शिष्टाचार दिखाएगा हम और शिष्टाचार दिखाएँगे। लेकिन अगर इतना अहंकार दिखाएगा तो हम उससे भी ज़्यादा दिखा देंगे। If you are bad I am your dad.
हम्म। अगर आप बुरा है तो सर जो है बाप है। चलिए सर जो है तय मानक की अगर हम बात करें तो जो है तय मानक कोचिंग को चलाने के लिए क्या क्या अभी नया रूल रेगुलेशन लाया गया है और आप उन तय मानकों को जो है आपकी कोचिंग जो है वो मान रही है कि नहीं, ये जानकारी दीजिए।
देखिए मानक में ना दो सबसे बड़े मानक होते हैं। एक बेसमेंट नहीं होना चाहिए, हम्म। हमारी संस्था बेसमेंट में नहीं है। बाकी कहीं भी बेसमेंट का एक प्रॉब्लम है। दिल्ली में भी जो इशू हुआ था बेसमेंट का। दूसरा मानक है कि in case of fire entry exit है या नहीं।
entrance exit. hmm.
तो एंट्री एग्जिट जो है ना वो फायर का पार्ट है कि अगर आग लगती है तो एंट्री एग्जिट कितने हैं यहाँ पे, दो होने चाहिए।
हम्म।
मेरे पास छह है, फिलहाल छह है, आगे मतलब छह एनफ है यहाँ पे हम लोग के पास यहाँ पे, तो हम उस मानक पे हैं।
हम्म। हम्म।
तो एंट्री एग्जिट, फायर और बेसमेंट नहीं होना चाहिए।
हम्म।
इसमें से किसी भी तरह के नियम का हम लोगों ने उल्लंघन नहीं किया है यहाँ पर।
हम्म।
लेकिन हाँ, वही है कि म, मतलब काम ऐसे
गेहूँ के गेहूँ के साथ घुन भी पीसा जाता है।
हमको तो अकेले पीसने की कोशिश की है लोग, लेकिन नहीं है पिसाए यहाँ पे। और सबको कहते हैं हमको गिराने के लिए कोशिश नहीं साजिश करनी पड़ेगी।
सर ना आपके यहाँ कोई मरा ना कोई बच्चे का देहांत तो हुआ, फिर आप इतना चर्चा में क्यों हो गए? Khan Sir के नाम पर व्यूज मिलता है इसलिए आप चर्चा में आ गए क्या?
यही तो हमको नहीं समझ में आया। मतलब नेशनल मीडिया ऐसा लिखता है कि फरार, रडार पे आ गए Khan Sir, ये हो गए वो हो गए।
और वही नेशनल मीडिया वाले यहाँ आकर आपको घमंडी और अहंकारी बोल रहा है।
हाँ वो लोग तो डिपेंड करता है। हमारे हमारे वो एक आदमी जो घमंडी बोल रहे थे उसको मेरा गार्ड से कुछ हो गया था तो गार्ड और शायद भगा वगा दिया था, इसलिए वो कह रहे थे कि घमंडी है। वो हमारे गार्ड को बोल रहे थे कि बड़ा घमंडी है लोग, भगा दिया हमको यहाँ पर।
हाँ।
तो ये लोग उल्टा सीधा सवाल करेंगे तो क्या करेगा वो?
मतलब खिसियाई बिल्ली खंभा नोचे।
हाँ हाँ
<laughs> ये, ये कहावत जो है। चलिए अच्छा सर, जो है जो कोचिंग चलाने के लिए मानक रखा गया है वो आप पूरा मान रहे हैं?
हाँ, हम पूरा मान रहे हैं। और देखिए आप एक नॉर्मल इंसान जो आपके चैनल को देख रहा होगा अपने से सोचे, हम लोग जैसा आदमी जिसको चारों ओर से लोग जान रहे होते हैं वो खुदे फूक फूक के कदम रखता है।
जी।
मतलब मानक रहे या मानक न रहे, मानक उनके लिए होता है कि जो जबरदस्ती उसको कोचवा के काम कराया जाए।
हम्म। हम्म।
लेकिन हम लोग ऑलरेडी हमारे ऊपर मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी इतनी होती है कि इतने बच्चों को कुछ भगदड़ हो जाएगा तो निकालेंगे कैसे यहाँ पर। तो हम लोग उस सारे मानकों को लेके पहले से ही चल रहे थे, लेकिन अभी भी वो सब मानक पूरी बेहतर ढंग से और अच्छे चल रहे हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म, मतलब जो है आने वाले समय मतलब कोचिंग चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ये सब अफवाह है।
कोई दिक्कत नहीं है। ये सारा अफवाह है एकदम ज़बरदस्त। पहले हमको ये लगता था ना कि मीडिया ऐसे कुछ भी कैसे कर सकती है यहाँ पे। एक कुछ बोलेगा कोई मीडिया में अभी क्रॉस चेकिंग का सिस्टम नहीं है।
हम्म।
ये चीज़ हमने खुद भुक्त भोगी होके देख लिया कि किसी ने बोल दिया कि कोचिंग सील हो गया।
हम्म।
वो सील हो गया। अच्छा भैया सील हो गया। हाँ हाँ सील हो गया।
हम्म।
हाँ सील हो गया। दर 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 हमको लगता है इनका एक व्हाट्सएप ग्रुप है। उसमें मैसेज डाल देते होंगे Khan Sir की कोचिंग सील तड़तड़ा दिया सब सील एकदम सारा कोचिंग सील बंद यहाँ पे। हम लोग यहाँ बैठ के पूरी सब्ज़ी उस दिन खा रहे थे। यहाँ पे सारे लोग लेबर वगैरह थे उस दिन काम भी हो रहा था हमको लगता है जिस दिन आए थे लोग तो कुछ ढलैया वगैरह थी ज़मीन को और मज़बूत किया जा रहा था उसके लिए थोड़ा स्मूथ करना था कि बरसात के पहले मेंटेनेंस ज़रूरी होता है यहाँ पे।
जी। हम्म।
तो सब लोग खा रहे थे हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे तो एक हमसे पूछ रहे सर आपको कैसा लगता है कि कोई भी न्यूज़ चैनल खोलिए और सब आपके पीछे पड़ा हुआ है?
हम्म। हम्म।
कि एक चीज़ सच में बताया ना कि एक चीज़ खुशी भी होती है कि इतना मिल के भी नहीं कुछ कर पाया।
मतलब इस चीज की खुशी है।
हाँ।
तो मतलब वो लोग मुट्ठी बनाकर तोड़ने का प्रयास किया एक उंगली को, लेकिन एक उंगली टस से मस नहीं हुई।
हाँ। एकदम ईमानदारी से काम करेंगे ना तो एक चीज़ रहता है कि ऊपर वाला साथ देता है।
हम्म।
और thanks उन सारे स्टूडेंट्स और गार्जियन का जिन्होंने सपोर्ट दिखाया और भरोसा दिखाया वादा करते हैं उनका भरोसा कभी नहीं टूटने देंगे।
ना आपका भविष्य जो है उज्जवल होने से कोई रोक पाएगा, ना आपका भविष्य अंधकार में जाएगा, क्योंकि Khan Sir उसी जो है तेजता के साथ, उसी प्रबलता के साथ, उसी ओजवाणी के साथ एक बार फिर से जो है नई गति के साथ आपको शिक्षा देने के लिए फिर से सुचारू रूप से अपने कोचिंग के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। हाँ, अफवाहें उड़ी, तोड़ने का प्रयास किया गया, ना टूटेंगे, ना झुकेंगे, ना रुकेंगे और निरंतर चलने चलते रहेंगे और बच्चों को अच्छी शिक्षा देने का प्रयास अग्रसर करते रहेंगे। सर थे हमारे साथ, इनसे हम जानकारी ले रहे थे कि क्या सर फरार हैं, तो पता चला कि सर मुसल्लापुर हाट में अपने कोचिंग संस्थान में बैठे हैं और हम यहीं पर इनको जो है इनका साक्षात्कार कर रहे हैं। दूसरी बात कि Khan Sir के यहाँ रेड पड़ी, तो रेड पड़ी होती भैया लाल जो है अब तक और चर्चा हुई होती, पता चला कि लोग ताला बता दिया लगा दिया गया, तो ताला सर जो है खुद लगाकर चले गए थे। तो इन तमाम चीजों के ऊपर जानकारी ले रहे थे। हमको लगता है कि सर जो है इन छोटी छोटी मुसीबतों से डरेंगे नहीं, न झुकेंगे, बल्कि निरंतर जो है बिहार को बेहतर बनाने के लिए अग्रसर रहेंगे। सर जानकारी देने के लिए, कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।
चलिए इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद मित्रों। जय हिंद।